Hello everyone, greetings from doctor Rashmi's homeopathy. Friends, आज की इस वीडियो में हम जानेंगे gentiana lutea के बारे में। ये एक हर्ब से बनाई जाने वाली मेडिसिन है जिसका नाम है येलो जेंटियन। येलो जेंटियन की जड़ से यानी इसके रूट से इस मेडिसिन को बनाया जाता है। तो फ्रेंड्स, बहुत सारे लोग क्लिनिक में आते हैं, अप्रोच करते हैं और बोलते हैं कि उनको भूख नहीं लगती या उनकी जो एपेटाइट है वो बहुत कम है, मतलब उनकी डाइट बहुत कम है, हो सकता है उनको भूख लगती हो। तो इन सभी कंडीशंस में ये मेडिसिन काफ़ी इफ़ेक्टिव है और हम डिटेल में जानेंगे कि इस मेडिसिन को कौन-कौन से लोग ले सकते हैं और कौन-कौन से सिम्टम में इस मेडिसिन को लेना इफ़ेक्टिव रहता है। सबसे पहले हम जान लेते हैं कि एक इंपॉर्टेंट मिथ जो इस मेडिसिन के साथ जुड़ा हुआ है कि ये जो मेडिसिन होती है ये सिर्फ बच्चों के लिए होती है या बच्चों के अंदर एक एपेटाइज़र का काम करती है। यह मेडिसिन सिर्फ बच्चों के लिए नहीं होती है, ये हर एक कंडीशन में ली जा सकती है जब आपको भूख बहुत अच्छी लगती हो लेकिन आप जब खाने बैठते हो तब आप खा नहीं पाते हो। दूसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि आपको भूख ही नहीं लगती हो। तीसरी इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि आपको भूख लगती हो और आप अच्छा खाते भी हो लेकिन उसके बाद पेट में दर्द शुरू हो जाता हो। चौथी इंपॉर्टेंट कंडीशन है कि आपको भूख लगती है, आप बहुत अच्छा खाते हैं लेकिन आपके शरीर को लगता ही नहीं है। ये सारी कंडीशंस कवर करती है ये इंपॉर्टेंट मेडिसिन। तो इस मेडिसिन को कौन-कौन ले सकता है? इस मेडिसिन को अगर ओल्ड एज की कंडीशन में जिसमें भूख बहुत कम हो जाती है, बुज़ुर्गों के लिए बहुत अच्छी और एक हर्बल औषधि का काम करती है। प्रेगनेंसी के बाद अक्सर भूख काफ़ी कम हो जाती है तो उनके केसेस में भी लिया जा सकता है। अगर आप किसी बीमारी से उठ रहे हैं, आपको मलेरिया, डेंगू, टाइफाइड या कोई भी ऐसी बीमारी रही है जो 15 से 20 दिन से ऊपर रही हो, जिसमें आपकी भूख बिल्कुल ख़त्म हो गई हो और अभी तक खाने का टेस्ट वापस नहीं आया हो, एपेटाइट बहुत कम हो गया हो और साथ के साथ कमज़ोरी आपको आती चली जा रही हो, तब वहाँ पर भी इस मेडिसिन को लिया जा सकता है। इसके अलावा बच्चों के केसेस में भी इस मेडिसिन को लिया जा सकता है। अगर बच्चों की भूख बहुत कम है, थोड़ा सा खाते ही बोलते हैं कि मेरा पेट भर गया है, मम्मियाँ बच्चों के पीछे प्लेट ले लेकर घूमती रहती हैं, बच्चे आगे आगे दौड़ते रहते हैं, तो वैसी कंडीशन जब देखने को मिलती है तो वहाँ पर gentiana lutea बहुत ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। चलिए हम डिटेल में बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करते हैं कि स्टमक के अलावा पहले हम बात कर लेते हैं और कौन सी कंडीशंस होती है जहाँ पर इसको लिया जा सकता है। वो है हेडेक के केस में। हेडेक के केस में इसको लिया जा सकता है अगर फ्रंटल हेडेक हो रहा है, सिर में आगे की तरफ में दर्द रहता है और आंखों में बहुत ज़्यादा भारीपन रहता हो और साथ में चक्कर जैसी समस्या लगती हो, वो सिर्फ इसलिए क्योंकि पेट आपका अच्छा नहीं है और पेट के कारण आपका सिर भारी भारी रहता है, तो ऐसी कंडीशन में भी इसको लिया जा सकता है।
इसके अलावा इसको लिया जा सकता है आइज़ के केस में, अगर आइज़ में बहुत ज़्यादा पेन रहता हो, हैवीनेस फील होता हो और हमेशा आइज़ को ऐसा रब करने का मन करता हो, तो उन कंडीशन में भी काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। इसके अलावा थ्रोट के केस में अगर बहुत ज़्यादा सलाइवेशन होती हो, सलाइवा बहुत ज़्यादा बनता हो, उसको स्पिट आउट करना पड़ता हो और काफ़ी थिक सलाइवा बनता है, जैसे कि हाइड्रास्टिस मेडिसिन में मैंने बताया था कि सलाइवा बहुत ज़्यादा थिक रहता है, चिपकने वाला सलाइवा होता है, तो उस केसेस में भी आप इस मेडिसिन को ले सकते हैं। अब हम बात करते हैं स्टमक के केस में। तो स्टमक के केस में अगर आपको डिस्पेप्सिया की प्रॉब्लम हो रही है, आपको एपेटाइट लॉस का प्रॉब्लम हो रहा है या बहुत ज़्यादा भूख की समस्या हो रही है, तो अगर आपको एपेटाइट लॉस हो रहा है, जिन कंडीशंस को मैंने बताया कि उन उन कंडीशन के बाद आपको भूख लगने की समस्या ख़त्म हो गई है, भूख लगने की समस्या आपको आ गई है, तब आप इसको ले सकते हैं। तो अगर आपको कुछ भी खाने के बाद एकदम पेट में अजीब सा दर्द होना शुरू हो जाता है, कॉलिक होने लगता है, बच्चे जो होते हैं अगर उनको एक बाइट भी एक्स्ट्रा खिला दिया तो उनको वॉमिट जैसा फील आने लगता है, लगता है कि पूरा ही खाना वो निकाल देंगे, और कई बार ऐसा हो भी जाता है। तो बच्चों के केसेस में जब वो खाने को के, को लेकर बहुत तरह के टेंट्रम्स करते हैं, नखरे करते हैं, क्योंकि या तो उनको इंटरनल भूख ही नहीं लग रही होती है या तो थोड़ा सा भी एक्स्ट्रा खाने के बाद पेट उसको बिल्कुल बाहर निकाल देता है। और कई बार बच्चे एक्स्ट्रा खाना खाने के बाद वॉमिट कर देते हैं और उसके बाद एग्जॉस्टेड फील करते हैं। ऐसे बच्चों के अंदर हो सकता है कि भूख बहुत अच्छी भी लगती हो, बहुत ज़्यादा भूख लगती हो, लेकिन एपेटाइट उनकी बहुत कम हो। आ, आ, जब बच्चे को आप खाना देने वाले होंगे तो बच्चा बोलेगा कि हाँ मुझे बहुत भूख लगी है, जल्दी से खाना लाओ, और जब आप उसको देते हैं तो पता चलता है कि वो एक रोटी भी बहुत मुश्किल से खा पा रहा है। तो ऐसे कंडीशन में उसकी एपेटाइट बढ़ाने के लिए, उसकी डाइट बढ़ाने के लिए आप इस मेडिसिन को यूज़ कर सकते हैं, क्योंकि बच्चे का जो ग्रोथ ईयर होता है उसके अंदर उनके अंदर बहुत सारी चीज़ें जानी चाहिए, proteins, carbohydrates, fats and all type का न्यूट्रिशन उनको मिलना चाहिए। और अगर बच्चे के अंदर ऐसी कंडीशन रहेगी कि थोड़ा सा भी खाने के बाद वो निकाल देते हैं, तब काफ़ी बैड इफेक्ट आ सकता है उनकी ग्रोथ और डेवलपमेंट में। इसके अलावा बच्चों के केसेस में देखा जाता है कि ये जो बच्चे होते हैं सोते समय इनके स्टमक में कॉलिक स्टार्ट होता है, पेन स्टार्ट होता है, पेशेंट बच्चा उठ करके बैठ जाता है, पे, पेट को दबा लेता है और इमीडिएट उसको स्टूल जाने का मन होता है, तो एकदम अर्जेंट उसको स्टूल जाना पड़ता है और स्टूल काफ़ी ज़्यादा क्वांटिटी में वो पास करता है। तो बहुत इंपॉर्टेंट इंडिकेशन इसकी होती है कि बच्चा खाने खाने के बाद तुरंत स्टूल के लिए भागता है और काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में स्टूल पास करता है और उसके बाद काफ़ी एग्जॉस्टेड फील करता है। तो ऐसी कंडीशन में भी ये मेडिसिन काफ़ी इफेक्टिव है। एक और इंपॉर्टेंट इंडिकेशन होती है इस मेडिसिन की, वो है बारबारी गैमी। इसके अंदर बहुत तेज़ डकार आने की समस्या होती है, लाउड आपको आवाज़ आती है बच्चे के पेट से, गुड़गुड़ की आवाज़ आती है या किसी भी तरह की गैस फॉर्मेशन की आवाज़ आती है बच्चे के पेट से, तो ऐसे केस में भी काफ़ी ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन होती है। और फ्रेंड्स, ऐसे जो बच्चे होते हैं सिंपलेस्ट फूड खाने के बाद भी उनको परेशानी होती है।
बहुत सारे लोग ऐसे बताते हैं कि कल जस्ट मैंने एक चेंज किया अपने डाइट में और मुझे गैस की प्रॉब्लम वापस आ गई। रोज़ रेगुलर आप खा रहे हैं, लेकिन अगर एक भी दिन आपने अलग कुछ खा लिया तब आपका पेट बिल्कुल परेशान कर देता है आपको। तो ऐसे केसेस में भी gentiana lutea काफ़ी इफेक्टिव है। तो अगर आप लोग, आपको किसी को भी समस्या पेट से रिलेटेड होती हो और सारी प्रॉब्लम शाम को बढ़ जाती हो तो ऐसे कंडीशन में भी काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। सो gentiana lutea एक स्टमक टॉनिक का काम करती है, ना सिर्फ बच्चों के केसेस में बल्कि बड़ों के केसेस में। अगर आपको भूख नहीं लगती है तो भूख भी बढ़ाएगी, अगर आप भूख लगती है फिर भी आप सही से खा नहीं पाते हैं उस कंडीशन को भी ठीक करेगी। और अगर आपको भूख भी लगती है, आप सही से खा भी पाते हैं लेकिन आपको न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, आपको वो जो इफेक्ट आना चाहिए उसको वो नहीं मिलता है, तभी भी ये मेडिसिन काफ़ी इफेक्टिव है। बहुत सारी मदर्स आती हैं और बताती है कि मेरे बच्चे की डाइट अच्छी है लेकिन वो वैसा का वैसा रहता है, पतले का पतला ही रहता है, कितना भी खा ले इसके अंदर वजन ही नहीं बढ़ता है। तो वजन बढ़ाने के लिए gentiana lutea काफ़ी इफेक्टिव मेडिसिन है। अब हम जान लेते हैं इस मेडिसिन को लेने का तरीका। तो इस मेडिसिन को बच्चे और बड़े सभी लोग ले सकते हैं। और अगर हम बच्चों की डोज की बात करें तो इस, क्योंकि इसको मदर टिंचर फॉर्म में ही देना है, तो बच्चों को आप थोड़े से गुनगुने पानी में पाँच बूंदें डाल करके दिन में दो बार दे सकते हैं। और अगर हम बड़ों की बात करें तो बड़ों को आप दस बूंदे थोड़े से पानी में डालकर दिन में तीन बार दे सकते हैं। मेडिसिन को आपको मदर टिंचर फॉर्म में ही लेना है और एक बार आपको लेने के बाद कम से कम पंद्रह से बीस दिन के अंदर इसका असर आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट मेडिसिन है, सभी के लिए है, ना सिर्फ बच्चों के लिए बल्कि सभी के लिए एक एपेटाइजर का काम करती है और एक स्टमक टॉनिक का काम करती है। तो फ्रेंड्स, ये सारी इन्फॉर्मेशन थी gentiana lutea homeopathic medicine के बारे में। आप इस मेडिसिन को ले, बहुत ही सेफ है, बहुत ही ज़्यादा इफेक्टिव मेडिसिन है। ये इन्फॉर्मेशन अगर आपको पसंद आई है तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। Wishing a very good health. Thanks for watching.